नमस्कार, डेकाल सांच ना पांच बागया थी, आज सांच ना पांच बागया सुधी, आ 24 कल्लाक मा गुजरात मा 346 जेटला COVID-19 ना पॉजटिव केसिस मले आच्छे, आ समय दर्म्यान, आपड़ा तियां 6 एवा लोकों ना दुखत अफसान थे आच्छे, के जेम ना मृत्यू माटे आपने कई शक्ये के COVID-19 अज प्राथमिक कारण हतु, चव देवा लोकों ना पन दुखत अफसान थे आच्छे, के जेम ने पहले थी अन्य गंभीर, को मॉर्बिड कंडिशन अथवा बीमारियों पहले थी हाती, अने एमने COVID-19 नू संक्रमान पन थ थायू छे, अने आनाली धे पण एमनू मृत्यू थायू छे, एटले आवा आजे विगत छे, थास आजे पण 255 जेटला, 235 जेटला लोको साजा थाईने, एमनू ट्रीटमेंट पूरू थाईने, डिस्चार्ज थाईने, वापस घरे गया छे, केसुज नी विगत पण, मे पॉजिटिव केसेज आपड़ा त्यां छे, 8542 अने जे स्टेबल पेशन्स छे अत्यारे, 5,200 अधार लोको एवा छे, के जे बिलकुल रूम एयर पर छे, अथवा तो सिंपल ऑक्सिजन पर छे, 31 एवा लोको छे, के जे वेंटिलेटर पर छे, अटले क्रिटिकल छे, अने आज दिन सुधी, जे कुल डिस्चाज थाई रहा छे, 2,780 लोको छे, आज दिन सुधी के जे साजा थाई ने सारवार थाई गई छे, अने डिस्चाज थाई ने पाचा गया छे, अत्यार सुधी जे कुल टेस्ट्स आपड़े करया छे, ए अंक पन 1,6,731, चार सो एको ते एको तेर, 1,16,471 टेस्ट्स करया, अने चल्ला 24 गलाक मां 2,938, 2,978 टेस्ट्स आपड़े करी शक्या छे, अने आर इतनी विगट छे, आजे खास एक ग्राफ आपने बधाने बतावू छे, जे अमें शेर करिये छे, एक ग्राफ मां आप जोशो, के जे आपना त्याँ जे डिस्चार्ज थेला लोको छे, एनी संख्या पण, एनी साथे जे डेट्स नू अंक छे, रोज नू डेली फिगर्ज ओफ आपसलूट पॉजुट पॉजुटिव केसस, अने एज रीते रोज ना जे अपसलूट पेशन्ट क्योड, ए अंक पण छे, अने त्रीजू, के रो गईकाले जे 454 जेटलू हतू, एज रीते जे लोको नवा पॉजुटिव केसस आवया छे, 300, गईकाले 398 हता, अने जे डेट्स गईकाले हता 21 हता, वे डेट्स पन आजे हजी घटी ने 20 सुधी आवया छे, अने एज रीते पॉजुटिव केसस छे, ए 3, 4, 7, एटले हजी गईकाले 454 हता, आजे 235, पड़ा ग्राफ मां सरस रीते आपने जोहिये छे, कि आ त्रणी पारामीटर्स मां एक सरस इंप्रूव्मेंट जोहा मडियू छे, आजे बीजी एक अगत्यनी वात केवानी, कि जे उत्राखंड मां इंडियन मेडिसेंस फार्मस्यूटिकल कॉर् जेने IMPC-L केवाम आवे छे, त्या रामनगर उत्राखंड मां आखिया फार्मसी छे, त्यां थी खास आपने एक हवाई जहास ची एरक्राफ्ट थी, आजे एरलिफ्ट कर्यू छे, 2409 किलोग्राम सम्शमनी वत्ती, आपने टोटल 2490 किलोग्राम सम्शमनी वत्ती, आपने आजे एरलिफ्ट कर्यू छे, एज रीते 10 मूल कवात, जे आयूश नी अगत्यानी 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 एक मेडिसन छे, पन, 440 किलोग्राम जेटलू आपने आजे, अमदाबाद मां उत्तराखंड थी, देरादून थी एरलिफ्ट कर्या छे, अने एक कास करीने 64 नामना कापस्यूल्स आवे छे, जे ट्रीटमेंट मांटे खूब उपयोगी होय छे, एपन 10,000 जेतला कापस्यूल्स आपने आजे लई आवया छे, अने आना थी 3.56 लाक व्यक्तियोंने डोस मले एम छे, जे सम्षमनी वटीनी वात करिये, दश्मूल कवात पन 1 लाक उप आपने त्या थी मंगावी रहा छे, आ रीते सरकार इचे छे के जेटला पण लोकोंने आयूश ना पधती मां श्रद्धा होय इच्छा होय ए लोको माटे आखास रोग प्रतिकारक शक्ती वधारवा माटे अने साथे साथे जेटला लोको पॉजटिव छे अने एमने जो आ आयूश ट्रीटमेंट लेवा माटे एमनी सम्मती होय अने खास तो एना उपक्रमें आपने एमने आट ट्रीटमेंट पड़ापी शकाई जे थी के आपने विश्वभर मां अत्यारे एक वस्तू जो ही रहा छे के अलग-अलग राज्यों मां अलग-अलग राष्ट्रों मां अने एक नवा प्रयोगों पण करी रहा छे केमकि आत तद्धन एक नवी बीमारी छे अने इमा मेन आपने एक क्लू ए मळे छे कि जिटली आपनी इम्म्यूनिटी रोग प्रतिकारक शक्ती वधारे होय आपने वधारे सारी रीते आनी साथे लड़ीने साजा थाईने अच्छा बाहर डिस्चार्ज थेई रहा छे माटे आ बध्धा प्रेयोगों ना खुब अध्वपूर्ण एक भुमिका छे आ समग्र लडाई मां कोविट साथे ना युद मां अने गुजरात आमां खुब एक सारी पहल करी रही छे आजे खास आपना कोविट हॉस्पिटल अ अंधाबाद मां जेटला पन पेशंस छे बध्धाने रोज हर्बल टी पन आपवा मावी रही चाने एवीज रीतनो एक हर्बल टी जे लोको पन लई शके एनू पन रेसिपी आजे आपवा मावशे घरे पन एटले आ बध्धा घर गतु जे सिंपल किचन नी अंदर रसोड लाइन्स काया छे एनी आखी रेसिपी तज एक ग्राम मरी त्रण नंग सूट एक ग्राम मुनक्का द्राक्ष 10 नंग तुलसी फुदीना ना पान 20 नंग 200 ml पाणी मा उकाडी ने 100 ml राखू अने तेमा पची गोड 5 ग्राम अने लिंबू अर्धी चमची पड़ मेर्वू ए अपने घणी वक्ते गोल्डन मिल्क एटले हर्दर वालू दूद नी पणवाद करी छे 150 ml शक्य होई तो गायनू दूद एनी अंदर अर्ती चमची हर्दर नाखी ने एक दम इने उकाली ने गरम दूद आपने दिवसमा बेवकत लईये तो एना थी पण आपने रोग प्र दाउनलोड करवाना बाकी छे एक एक व्यक्ती आने डाउनलोड करे तो पण आपना माटे खास सुरक्षानू कवच बनी रह शे अने फरी तमने बद्धाने अनुरोद के कोवेट सामे जे लडाई चेमा आ बद्धा आपना जे रोग प्रतिकारक शक्ती वधारवा माटे न वाइरस होई तो पण आपने एनी चेप न लागे अथवा एचेप होई तो पण आपने इना उपर वी केन विन इट ओवर अने आपना इम्मुनिटी आपनी आंटी बोडी जे चे एनी साथे लडी ने आपने साजा थाई शक्ये जल्दी अने फरी आपने कहिए छे के एंश सामान्य के स्लाइटली वधारे ताव उद्रस आ बधा लक्षणों आवे छे आने पांच टका लोको होई छे के जे थोड़ा क्रिटिकल एटले गंभीर एमने बीमारी थाये छे एटले फरी फरी ने बधाने अनुरोद आपने बधाने आहवान करिये छे के तमारा आजू- अने घरों मा जितला पण मोटी उमर ना लोको छे एमने तो खास तमें इमनी सार संभाव राग जो ए बिल्कुल बाहार ना आ संक्रमान के चेप साथे कॉन्टाक्ट मा बिल्कुल ना आवे अने जयारे पण इमनी साथे एमने मढवानू था एमनी साथे बैस्वानू थाए आपने बिल्कुल बद्धी साव चेती हाथ धोईने मास्क पैरीने फिजिकल डिस्टन्स राखीने जयारे एमने संक्रमान थाए एना उपर पण बिल्कुल आपने एक रोक लावी शक्षों नमस्कार नमस्ते कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक गुजरात में कोविट ट्वेंटी नाइनटीन के कुल 347 जितने पॉजिटिव केसिस आए हैं इसमें से ये भी पता चला है कि इस 24 घंटे दर्मियान छे ऐसे लोग हैं कि जिनका दुखद अफसान हुआ है जिनको प्रात्मिक मृत्यू का कारण हम कह सकते हैं कि कोविट ट्वेंटी नाइनटीन ही था 14 ऐसे लोगों की भी दुखद उनकी मृत्यू हुई है कि जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और साथ में उनको कोविट का भी संक्रमन हुआ है और उसकी वज़े से उनका दुखद अफसान हुआ है आज जितने 235 जितने लोगों का डिस्चार्ज यानि के इन्होंने चिकीट्सा ली है इनकी पूरी इलाज होके फिर बिल्कुल ठीक होके ये लोग वापस घर गए हैं इसी तरह से आज एक और पॉजिटिव चीज ये है कि कुल जो डिस्चार्ज हुए है उसका अंक अगर देखा जाए 2780 लोग हैं कि जो बिल्कुल अभी तक कुल डिस्चार्ज होके वापस घर गए हैं आज के दिन पर जो अक्टिव पेशन्स हैं उन में से 5,218 लोग स्टेबल हैं यानि कि सामान्य जो हवा है उस पर हैं रूम एयर पर हैं या फिर सिंपल ऑक्सिजन पर हैं 31 लोग ऐसे हैं कि थोड़े गंभीर हैं यानि कि वेंटिलेटरी कैर पर हैं और जो अभी तक के टेस्ट किये हैं एक लाख सोलह हजार चारसो इकतर इस में से पिछले पांच बजे तक आज के पांच बजे तक के चौबिस घंटे में 2978 टेस्ट समने किये हैं आज एक खास बात ये भी कहनी है कि गुजरात सरकार ने हमारे माननिय मुख्यमंत्री श्री विजयरूपानी साहब और वैसे ही हमारे माननिय डेप्यूटी सीम साहब नितिन पटेल साहब के नेत्रुत्व में खास आयूश की जो दवाई है उसको एरलिफ्ट करने का भी एक खास प्रबंद किया है क्योंकि हमारे पास स्टॉक और भी यहां लोकली बन रहा है पर इमीरियटली तुरंत अगर हमें और भी स्टॉक हमें उसकी जरूरत थी इसलिए सरकार ने एक बहुत ही महत्वपूर ने लिया कि हमारी जो आयम पीसी एल फार्मसी जो है उत्राखंड में राम नगर में वहां से दहरदून से हवाई जहाज में ये पूरे आज आयूश की जो दवाईयां हैं वहां से एरलिफ्ट की गई थी आज दोपैर डेड़ कॉर्पोरेशन का एरिया है कि जिससे जो अभी होट स्पोट की तरह उसमें इसकी जो प्रमान बाकी जिल्लों और बाकी शेहरों के मुकाबले थोड़ा जादा है वहां पर इसका बहुत जादा डिस्ट्रिब्यूशन का एक काम वितरण का काम हम लोग शुरू कर रहे हैं इ वैसे ही 1440 किलोग्राम दश मूल कवात इससे भी साथ दिन तक ये कवात दिये जाने से इससे भी काफी असर पड़ता है और ये इसे खास ट्रीटमेंट के लिए भी अब आयूश मंत्राले के साथ हम लोगों ने जो प्रोटोकॉल्स बनाए हैं कोविर पॉजिटिव लोगो अज सरकार ने खास इस पर ये पहल किया है कि वहां से हमने ऐरलिफ्ट किया है और इसका वितरन किया जाएगा आज खास एक ग्राफ भी बताना चाहते हैं कि हमारे याँ कल तक जितने लोग डिस्चार्ज हुए हैं जितने हमारे पॉजिटिव केसे हैं और डैट्स हुए है उसमें बहुत एक अच्छी विगत आप इस ग्राफ में देख सकते हैं कि कल शाम तक 454 जतने लोग डिस्चार्ज हो गए थे, अब उस नंबर में आज और भी बढ़ावा हुआ है, वैसे ही 398 लोग कल के दिन पॉजिटिव थे और 21 लोग कल के दिन ऐसे थे कि जिनका अफसान हुआ था, आज ये नंबर घटके कम हुआ है 20 पर और जो डिस्चार्ज हुए हैं वो नंबर भी आज जैसे कहा 235 है और जो पॉजिटिव केसे हैं वो भी घटके 347, 347 जितना हुआ है इसके अलावा सबसे अनुरोद करेंगे कि इस लडाई में कोविर के साथ जो जीतने के लिए हम हर एक व्यक्ति को अपनी रोग प्रतिकारक शक्ती या रोग प्रतिकारक शमता बढ़ानी है इसमें बढ़ोत्री करनी है इसके लिए अनेक अनेक उपाए आयुश मंत्राले की तरफ से दिये गये हैं जैसे हमारे यहां जो कोविर हॉस्पिटल है बारा सो चीजे हैं जो घर में हमारे रसोई में भी मिल जाते हैं जैसे तज एक ग्राम काली मिर्ची जो है काली मरी तीन नंग सूट अद्रक सुखा हुआ एक ग्राम मुनक्का द्राक्ष दस और फिल तुलसी पुदीना के जो पान है 20 जितने पान और 200 एमेल पानी में इसे पूरा उबाल के फिर उसको उसके अंदर 5 ग्राम जैगरी यानि के गूर और आधी चमची लिम्बू अगर इसमें डाला जाता है और इसको 100 एमेल तक उबाला जाए ताकि आधा जितना इसका प्रमान घट जाए ये हर्बल टी से भी हमारी रोग प्रती का रखशक्ती बहुत बढ डाल के अगर इसे उबाला जाए और दिन में दो बार पिया जाए तो इससे भी हमारी रोग प्रतीकारक शक्ती काफी बढ़ती है तो सबसे अनुरोद करेंगे कि जितना हो सके इस तरह से जो सिंपल पर बहुत ही पावरफुल आयुश और आयुरवेदिक हमारी जो परंपर प्रागत सिंपल घर गत्तु जिसे कहते हैं प्राक्टिस हैं इनको हम अपनाएं जिससे कि हमारी रोग प्रतीकारक शक्ती बढ़े और सबसे अनुरोद करेंगे कि अपने फोन में आरोग्य सेतु आप को भी आप डाउनलोड करें आज एक और चीज खास कहना चाहेंगे कि विदेश से काफी लोग भारत सरकार के खास पहल से हमारी आज रात डेड़ बजे फिलिपीन्स मनीला से 243 जितने लोग आएंगे और वैसे ही कल सवेरे साड़े पांच बजे अमेरिका से 151 जितने लोग वापस आएंगे इन सब के रहने की व्यवस्था पे और यूज यान और उस मेंसे जो वो पसंद करेंगे उस जगह पर उनको रोकने के लिए इसकी जो राशी होगी उन्हें पे करना होगा इसका प्रावधान भी सरकार ने किया है अलग-अलग खेडा मैसाना जैसे जिलो में और वहाँ क्वारंटीन पीरियड का जो समय है पूरा करके उसके ब ।।।। 때문에 5PM yesterday and 5PM this evening, Gujarat has had a total of 347 positive cases of COVID 2019. We've had six people who have unfortunately died with COVID as the primary cause of death, there have been 14 others who have also contracted the infection of COVID. However, they were having other underlying serious comorbid conditions as well and they too unfortunately died बुस्ताब्टाज सोवने इन चाई प्रज़ ठाई लिए अिप्टाज़ को प्रज़ इस भी जान चाईश सेवें लिए इस तो इस्टाज प्रज़ इन प्रज़ अचान खिन चाईट सेवें इस तेंट चाईट इस तो तो 2780, 2780. The total positive people, those who have tested positive so far is 8542, out of which 2780 of them have got successfully discharged after undergoing their treatment. And of the patients who are currently active, there are 5218 which are stable and there are 31 people who are critical on ventilatory care. Till this evening, 5 o'clock, we have in all carried out 1,16,471 tests of COVID and in the last 24 hours till 5 p.m. today, we have carried out as many as 2,978 tests. We also want to share something very important, our state government under the leadership of our Honourable Chief Minister, Sri Vijay Rupani Sahib and our Honourable Deputy Chief Minister, Sri Nitin Bhai Patel. We have specially made efforts to airlift a large quantity of Ayush medicines used both for preventive or prophylactic boosting of immunity and also for treatment of COVID-19. So, we have lifted these medicines from the IMPCL, Indian Medicines Pharmaceuticals Corporation Limited, this factory pharmacy in Uttarakhand, Ramnagar. And we have got as many as 2,490 kilograms of Samsham Vatti, 1,440 kilograms of Dasha Moola Kavat and 10,000 capsules of Ayush 64. So, these would be primarily deployed in the containment areas of Ahmedabad and all the societies and other areas also of the Ahmedabad Municipal Corporation, which is again a hotspot and we want to make these opportunities and options of boosting their immunity to the local residents there. And we do hope that as many of them as would like to avail of these, they are able to take advantage of this. We also want to share that tonight at 1.30, we will have about 2.43 people from Philippines coming back to Gujarat. Government of India has made these special arrangements and special flights for them to return. And similarly at 5.30, early tomorrow morning, we will have about 1.51 passengers from the US returning back here. These, for these passengers to strictly follow the quarantine protocol, government has given them an option of choosing to stay in one of the resorts or hotels that the government has arranged for on a payment basis. And these are primarily located in the Keda and Meisana districts. We again request all of you that the main ally on our site, on our site in our fight against COVID is going to be our own immunity. So, let's do everything that we can to boost our immunity. There are several things that we can do. A simple thing that we could do is to be very cheerful, have a very pleasant, positive, cheerful disposition, because that too boosts our immunity. If we are fearful, morose or depressed, that again dampens us and reduces our immunity. So, request all of you to be as cheerful as possible through the day. Let's sip hot water. Let's also remember to wash our hands. This is a very beautiful acronym which has been coined by Delhi, by people like us. This is called Siddha. S. Ulta. You can wash your hand upside down this way. S. U. Muthi. To be washed like this with soap. S. U. M. Anguta. You can wash the thumb this way. Nak. Nails can be washed this way with a lot of lather. And finally, S-U-M-A-N, Kalai, which is your wrist. So, this is Suman K. S-U-M-A-N-K. Let's remember that. And every time we wash our hand and we would like you, every time you step out and come back, please remember to wash your hands. And remember not to go near the elders in the house or near those who are comorbid without washing your hands and without wearing a mask. And we can also take advantage of simple homemade remedies to boost your immunity, such as a simple herbal tea, which can be straight away made from the kitchen. All it needs is 1 gram of taj, taj is cinnamon, 3 cloves of black pepper, 1 gram of dried ginger, 10 dried black draksh or raisins, black raisins, 20 leaves of tulsi or pudina, mint leaves or tulsi, basil. 200 ml of water, it can be nicely boiled till the quantum of water reduces to half. And we could add some jaggery, 5 grams of jaggery, that's an option with half a spoon of lemon juice to it. And this is again a simple herbal tea, which incidentally we are serving in our COVID hospital as well for patients. And it can be taken by everybody so that your immunity gets boosted and you're able to face this disease and not contract the infection. Similarly, we also recommend that you have golden milk, which is nothing but hot milk, preferably cow's milk, which is boiled with half a spoon of turmeric and which is boiled and drunk hot. We again request all of you to download the Arogya Setu app in your mobile phone and keep yourself protected and secure from COVID-19. Thank you. For more information, visit www.fema.org.